नमस्कार, न्यूज़ क्लिक में आपका बहुत स्वागत है। और जैसा आप आजकल सुन रहे हैं, बहुत चर्चा में है सेंट्रल विस्ता। दिल्ली के अंदर नई संसद होगी, नई बिल्डिंग होगी। इसके क्या मायने हैं आम जन के लिए, दिल्ली वासियों के लिए और देश में रहने वाले लोगों के लिए? इसी विषय पर हम लोग बातचीत करेंगे और हमारे बीच में है जाने माने आर्किटेक्ट इस देश के नारायण मूर्ति जी और कांची कोहली, जो कि पर्यावरणविद हैं, पर्यावरण रिसर्चर हैं। आप दोनों का बहुत स्वागत है, कांची आपका भी और नारायण आपका भी। आ, आ, नारायण, सबसे पहले मैं आप ही से पूछना चाहूँगा कि दरअसल बहुत चर्चा हो रही है, लेकिन आम जन को शायद ज़्यादा मालूम नहीं है सेंट्रल विस्ता कैसा। ये पता है सेंट्रल विस्ता है, पार्लियामेंट है, प्रेसिडेंट का घर है, साउथ ब्लॉक नॉर्थ ब्लॉक है और राजपथ है। लेकिन अभी ये हो रहा है कि इसको पूरा रीडेवलप करने की बात हो रही है। बीस हज़ार करोड़ रुपया लगेगा, कोई बारह हज़ार करोड़ बोल रहा है। आ, अगर आम भाषा में हम बोलें और आम नागरिक को ये जानना है कि सेंट्रल विस्ता क्या है, तो कैसे आप इसको देखते हैं, क्या है सेंट्रल विस्ता?
तो वैसे वास्तव में देखा जाए तो सेंट्रल विस्टा राष्ट्रपति भवन से लेके एक तरफ और दूसरी तरफ इंडिया गेट तक जो सीधा एरिया है, तीन किलोमीटर।
तीन किलोमीटर लगभग,
एंड एक तरीके से देखें तो उसके आगे भी जो सर्कल बनती है इंडिया गेट के चारों ओर, जहाँ पर एक ज़माने में जो राजा महाराजा थे उनके महल बने थे और नेशनल स्टेडियम पे अंत होता है। वैसे तो जो आर्किटेक्ट थे अंग्रेज़ लटियंस, उन्होंने जो सोचा था ये जाके पुराने किले को देखता है और यमुना की तट तक जाता है। तो वो एक लंबाई एक तरफ, वो सेंट्रल विस्टा कहलाती है। उसके इर्द गिर्द जो बिल्डिंग्स हैं सरकार की और उनको मिला के उस एरिया की, उसको प्रीसिंक्ट बोलते हैं, वो बनता है। और ये बनाया गया था आज से करीब 100 105 साल पहले, अंग्रेज़ों ने उस पर काम शुरू किया था। वो एक राजधानी बना रहे थे, एक नई राजधानी भारत के लिए। उनको तब लग रहा था कि उनको शासन, उनकी शासन की जो हाँ, और उसकी जो महत्व है वो दिखाने के लिए उन्होंने बनाया।
लंबी अवधि होगी,
अब जब हम आज़ाद हुए तो हमारे जो पूर्वज थे वो चाहे तो इसको छोड़ के अपनी नई बना सकते थे, पर उन्होंने दो चीज़ें ये समझी कि ये देश एक तो गरीब देश है और दूसरा उनको ये विचार था, वैसे देखने जाएंगे तो महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, सरदार पटेल, इन ये सब लोगों ने शिक्षा भी अपनी बाहर प्राप्त की थी। एक ज़माने में उन्होंने भी शर्ट शूट शर्ट पैंट और सूट पहना था, सब अंग्रेज़ी बोलते थे। तो उनको ये समझ थी कि परंपरा जो होती है वो एक किसी आधार पे नहीं होती, वो सारी चीज़ें जो हमारे अंदर जाती हैं, जो हमें बनाती हैं, वो जोड़ के आती है।
वो जोड़ के आती है।
और उसी तरह ये देश भी जो है, आज 2000 3000 सालों से जो भी आया है इस देश ने उसे अपना लिया है। यूनानी आए थे आज से मेरे ख्याल 3000 साल पहले एंड आज तक हमारा जो गंधारा आर्ट है वो सारे यूनानी आर्ट पे निर्धारित है।
तो बेसिकली सेंट्रल विस्ता वो पोर्शन है।
वो है। तो उन्होंने ये सोचा कि हम इसको अपनाएँगे, अपना बनाएँगे। उसमें जो बहुत ज़्यादा अंग्रेज़ रोब के जो चीज़ें थी, जैसे किंग जॉर्ज का जो स्टैचू था जो वो एक क्यूपोला में था, उसको उन्होंने हटा लिया। कुछ चीज़ें लैटिन में लिखी हुई थी राष्ट्रपति भवन के ऊपर, पार्लियामेंट के ऊपर, उनको उन्होंने हटा के हमारे जो संस्कृत के श्लोक हैं वो चीज़ें लिखवाई। एक तरीके से उन्होंने इसको अपना बना लिया। एंड आज हम जो लोग हैं हम उसको अपना ही समझते हैं।
और अब जो ये होने वाला है नया, जो नया सेंट्रल विस्ता बनने वाला है, वो कैसे भिन्न है उस स्पिरिट से या उस भावना से जो भावना आपने समझाई है,
You see, जब देखें तो जब इन, हाँ, होने ये वाला है कि उस पूरे तीन किलोमीटर के स्ट्रेच के ऊपर बड़ी बड़ी आठ मंजिल की ऑफिस की इमारतें बनने वाली हैं दोनों तरफ, दीवारों की तरह, क्योंकि एक एक बिल्डिंग डेढ़ सौ मीटर लंबी होगी एंड हार्डली बीस मीटर का ब्रेक होगा, फिर एक और डेढ़ सौ मीटर की बिल्डिंग होगी तीन किलोमीटर तक।
और क्या होने वाला है?
तो एक छोटा आदमी खड़ा होकर वहाँ देखेगा, उसको दो आठ मंजिली दीवारें नजर आने वाली हैं। आज जो वहाँ पे युवा युवक जाते हैं, जो बच्चे जाते हैं खेलने, गरीब लोग आते हैं ईस्ट दिल्ली से और पुरानी दिल्ली से, और क्योंकि उनके पास वहाँ पे कोई खुली जगह नहीं है, तो ये एक तरीके से उनका पार्क है। वो रोज़ शाम को आते हैं जब भी मौसम ठीक होता है।
तो पूरा पार्क जाने वाला है।
हाँ, और होगा आज क्या है, आज सिर्फ पेड़ों के बीच में वो बैठते हैं, उसको एक पार्क की तरह इस्तेमाल करते हैं। कल जब सरकारी ऑफिसें बन जाएंगी दोनों तरफ, कोई भी आम आदमी वहाँ पे जाके सुकून नहीं मिलेगा उसको। तो जो होने वाला है ये है कि जो 1960-61 से पब्लिक की जगह मानी जा रही है, मास्टर प्लान में इन्होंने उस करीब करीब दो तिहाई एरिया को इसलिए रख दिया था कि यहाँ पर जो आम जनता इस्तेमाल करती है, national museum, national theatre, national library, ये चीज़ें बनेंगी।
दिल्ली का मास्टर प्लान में जो
उन्होंने ये सोचा था कि गवर्नमेंट की जो ऑफिस होनी चाहिए, हाँ, यहाँ से ख़त्म होने वाला है, ये बाहर जाने वाला है।
ये सब खत्म होने वाला है। बहुत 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 खूब। आई थिंक बहुत ही उम्दा बात आपने कही कि जो लोगों को धरोहर मिली थी तो वो जो मटेरियल के साथ जो उसका स्पिरिचुअल पार्ट था वो पूरा दोनों को दोनों नया मटेरियल आने वाला है और नया स्पिरिट होने वाली है। कांची, यहीं से हम आपको लेना चाहेंगे कि हमने देखा है जो प्रेजेंटेशन हुई है सरकार की तरफ से, सरकार की तरफ से इसको कॉन्ट्रैक्ट मिला है। अभी हम उसमें नहीं जा रहे हैं कि कॉन्ट्रैक्ट कैसे मिला है, क्या मिला है, लेकिन उन्होंने कहा है कि कुछ भी डेंसिफिकेशन नहीं है, कुछ एनवायरनमेंट को फ़र्क पड़ने वाला नहीं है। पच्चीस हज़ार है पर स्क्वायर किलोमीटर, ये पचास हज़ार तक जा सकती है और इससे कार्बन फुटप्रिंट भी लो होने वाला है।
आप कैसे देखते हैं एनवायरनमेंट के एस्पेक्ट से? क्योंकि बहुत ज़्यादा अभी बातचीत हो रही है कि पेड़ कटने वाले हैं और जैसा नारायण ने भी कहा कि एक्चुअली आप गर्मी में भी, भरी गर्मी में लोग पेड़ों के नीचे बैठते हैं वहाँ पर।
असल में क्या है कि इसमें अगर पर्यावरण आंकलन की बात करें आप तो बहुत सारे मुद्दे निकल के आएंगे। आप पेड़,
मतलब जिसको ऑफिशियली हम एनवायरनमेंट इम्पैक्ट असेसमेंट बोलते हैं।
हाँ, जिसको ई आई ए या एनवायरनमेंट इम्पैक्ट असेसमेंट बोलते हैं।
जी।
लेकिन अगर उसका, अगर आप उस लीगल प्रक्रिया में, कानूनी प्रक्रिया में ना भी जाएं और किसी को, साधारण व्यक्ति को समझना है कि इसके पर्यावरण के ऊपर प्रभाव क्या-क्या होंगे, उसमें भूतल की, ग्राउंड वाटर की बात आ जाती है, उसमें वायु प्रदूषण की बात आ जाती है, ट्रैफिक से आने जाने के रास्ते में क्या होगा। पेड़ असल में खुली जगह का एक हिस्सा है, वो खुली जगह जो है उससे वाटर पर्कुलेशन भी होता है, बहुत कुछ उसके मायने होते हैं, जो सोशल यूज़ है वो तो है ही है। तो अगर वो सारी आप चीज़ों को आपको समझना है तो सबसे पहले ये समझना पड़ेगा कि ये प्रोजेक्ट है क्या। अब जैसे नारायण ने बताया कि बहुत सारी बिल्डिंगें आने वाली हैं और रीडेवलपमेंट होगा, जो खुली जगहें हैं, जैसे नया पार्लियामेंट जो बनाने वाले हैं वो एक रिक्रिएशनल पार्क है, पूरा पूरी खुली डिस्ट्रिक्ट पार्क, रिक्रिएशनल पार्क है, उसके ऊपर बिल्डिंग बनेगी। तो अगर आज उसका इस्तेमाल नहीं भी हो रहा है, उस खुली जगह का अपना पर्यावरण से जुड़ा हुआ एक एक रोल रहता है, महत्व महत्व है कि उससे वाटर पर्कुलेशन होगा, वो खुली जगह है वो, और उसके डिटेल में हम लोग जा सकते हैं।
महत्व भी है। जी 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 जी।
लेकिन सबसे बड़ी बात इस प्रोजेक्ट में ये होके आ रही है कि सितंबर से आज तक इस प्रोजेक्ट के नक्शे जो हैं वो बदलते रह रहे हैं। तो मतलब वो जो, हाँ, तो इनफैक्ट आर्किटेक्ट ने खुद बोला है it is an evolving project.
कॉन्टिन्यूस इवॉल्विंग जो अंग्रेजी में वो,
अगर वो अगर वो बदल रहा है तो हम पर्यावरण के ऊपर ये सारे इश्यूज के ऊपर, अब हेरा फेरी है या कुछ लोग कह रहे हैं कि हम लोगों ने बात उठाई है तो उन्होंने उसके उसके जवाब में बोला है चलिए ये नहीं करते वो करते हैं।
ये तो हेरा फेरी वाला मामला है। हाँ हाँ।
तो लेकिन दोनों तरफ से अगर देखा जाए, चाहे वो हेरा फेरी की बात है या आप आपने जो समस्या उठाई है उसका जवाब दे रहे हैं, दोनों तरीके से असल में आप पूरी तरह से इसका प्रभाव क्या है वो समझ ही नहीं पाएंगे जब तक आप पूरा प्रोजेक्ट है उसका खुलासा नहीं करेंगे, क्योंकि हर प्रोजेक्ट का 10 किलोमीटर का एक दायरा रहता है।
तो ये थोड़ा आप समझाएंगे कि क्या मतलब है दस किलोमीटर के दायरे का?
अब आप समझ लीजिए, जैसे नारायण कह रहे थे कि एक लंबी सड़क है और उसके साथ इधर जो पूरा सपोज 80 एकड़ का एरिया है, अब उस 80 एकड़ के एरिया के 10 किलोमीटर रेडियस को आप देख लीजिए, उस पूरे रेडियस के पानी में क्या प्रभाव होगा, वायु पे क्या प्रभाव होगा, पेड़ों पे क्या प्रभाव होगा, मोबिलिटी पे क्या होगा, कि तो वो सारी चीज़ें हैं जो उस प्रोजेक्ट से जुड़ी हुई हो जाती हैं। अगर वो वो साफ साफ नहीं आएंगी तो हम जनता जो है हम समझ नहीं पाएंगे कि मेरे ऊपर क्या प्रभाव होने वाला है, कि मेरे आने जाने के रास्ते में कोई दिक्कत होगी। ये तो साफ है कि अगर वहाँ पर बिल्डिंगें हैं तो वो सुकून हमें मिलेगा नहीं खुली तरह। कितने पेड़ जाएंगे ये भी उनका आकलन नहीं होगा, क्योंकि जब जब ट्रांसपोर्टेशन का मटेरियल अंदर बाहर जाएगा उसके लिए सड़कें भी खुलनी पड़ेंगी, तो वो असल में अंदाज़ा आपको है नहीं और उसका खुलासा हुआ भी नहीं है। अभी जो खुल के आई है बात वो सिर्फ एक पार्लियामेंट की बिल्डिंग से जुड़ी हुई बात आई है। उन्होंने बोल दिया कि एक सौ चौरानवे पेड़ उसमें कटने वाले हैं। दिल्ली में असल में पेड़ की गणना काफ़ी सालों से हुई नहीं है, तो अब पेड़ कितने कटने वाले हैं आपको मालूम ही नहीं होगा उसके बारे में।
आई थिंक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात कही कि पेड़ की गणना नहीं है और उसका एनवायरनमेंट इम्पैक्ट असेसमेंट नहीं, और ये नहीं पता कि कितना रेडियस में इसका जाने वाला है।
एक छोटी बात मैं और जोड़ना चाह रही थी कि जो अगर आप देखें दिल्ली की, दिल्ली में और दूसरे शहरों में भी जो वायु प्रदूषण की समस्या हुई है उसमें सबसे बड़ी चीज़ एक जो कंट्रीब्यूट करती है वो कंस्ट्रक्शन।
जी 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 प्लीज़ जी।
और आ, आप पिछले साल ही देख लीजिए, लोग चिल्ला उठे थे कि आपने कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट्स को बैन कर दिया है, तो अगर इससे और कंस्ट्रक्शन करेंगे तो फिर चलते फिरते फिर वो बैन होगा, फिर वो डीले होगा, इसकी ज़रूरत क्या है?
और अभी और होने वाली है इससे। नारायण, आई थिंक क्विकली इसमें एक सवाल ये भी आ रहा है कि बहुत सारे ग्रुप्स थे आर्किटेक्ट्स के, कुछ को नहीं मिला और कुछ जेन्युइनली बोल रहे हैं कि ये होना ही नहीं चाहिए यहाँ पर। जेन्युइनली मतलब जेन्युइन का क्वेश्चन नहीं है, लेकिन वो बोल रहे हैं नहीं होना चाहिए। कुछ बोल रहे हैं इसमें पूरा ट्रांसपेरेंसी नहीं थी, जैसा आप कांची ने बात रखी कि कॉन्टिन्यूसली इवॉल्विंग, मतलब ये अब दुनिया की एक मेथडोलॉजी है काम करने की, जिसको डीपीआर हम बोलते हैं, कि उस डीपीआर के आधार पर काम होता है ना, कि और क्योंकि आपको कितना फिस्कल होगा, कितना उसमें पैसा लगेगा, हालांकि हम और एपिसोड्स में लाएंगे उन एक्सपर्ट्स को भी, लेकिन आपको नहीं लगता है कि बहुत हेराफेरी का मामला है ये?
जी, हेरा फेरी कहिए कि पूरी तरह से नहीं सोचा गया, क्योंकि इस तरह का जो प्रोजेक्ट होता है तो पहले तो उसके बारे में सोच विचार होता है। सोच विचार होता है, संसद बनेगा अगर नया तो जो सांसदीय लोग हैं उनको पूछने की ज़रूरत है, जो एक्सपर्ट्स हैं अलग अलग फील्ड में,
बहुत बड़ी बात है कि संसद भवन बन रहा है लेकिन सांसदों को मालूम नहीं है।
बिल्कुल नहीं मालूम। एक बार भी मेरे ख्याल से इसमें पार्लियामेंट में बात नहीं हुई।
हाँ, उनकी पार्लियामेंट स्टैंडिंग कमेटी में भी नहीं है डिस्कशन।
जी जी।
हाँ जी,
और नहीं, and in fact so much so कि वैसे तो एक जेपीसी होती है पार्लियामेंट के लिए, इस गए कुछ सालों में कांची शायद ज़्यादा बता पाएंगी, पर वो जेपीसी ही नहीं है पार्लियामेंट की मामलों की देखरेख के लिए।
ओके
तो एक नया संसद बन रहा है पर एक कमेटी नहीं है उसको दे, उसकी देखरेख के लिए। पर उन बातों को छोड़ते हुए भी जब एक इस तरह का प्रोजेक्ट जब होता है गणतंत्र में, तो इसमें पहले तो चर्चा होनी चाहिए।
जी,
पहले तो जो लोग स्पेशलाइज लोग हैं उन सब से कंसल्ट करके ये दिखा देखना पड़ेगा कि क्या हमें इसकी ज़रूरत है, अगर है कितनी ज़रूरत है, किन किन चीज़ों की खास आज कमी पड़ रही है जिसको पूरा करना है।
ज़रूरत है जी,
फिर उसके ऊपर स्टडीज़ होनी चाहिए कि बनेगा तो कितना बनना चाहिए, यहाँ बनना चाहिए, कहीं और बनना चाहिए। उसके बाद जाके इसका खुलासा होना चाहिए, फिर आर्किटेक्ट की डिज़ाइन का खुलासा होना चाहिए, फिर वापस वही एक्सपर्ट उस डिज़ाइन को फिर समझ पाएंगे। अगर कोई एक नक्शे को आज आके रोके कि हाँ भाई मैं ये बना रहा हूँ, तो फिर जैसे कांची हैं, इस तरह के जो एनवायरमेंटल रिसर्चर्स हैं, ट्रैफिक रिसर्चर्स हैं, वो इसका फिर देखेंगे कि क्या असर पड़ने वाला है।
परफेक्ट जी।
एंड उसके बाद जाके फिर वापस एक चर्चा के बाद हम सोच सकते हैं इस देश में कि हाँ, हम सब लोगों ने साथ में सोचा कि हम ये करने वाले हैं।
ये तो मतलब ऐसे है कि जैसे कोई भी आ, मतलब मेरे बगल की बिल्डिंग को तोड़ के उसको बनाने वाली बात हो गई है। उसमें कुछ बाकी समझ वो है ही नहीं कुछ। एक you know चार मंजिली बिल्डिंग है उसको गिरा देते हैं और एक और बड़ा आठ मंजिली बिल्डिंग बना देते हैं दो फ्लोर लगा देते हैं। उस तरह से उसकी आ, उसकी तरफ़ का अप्रोच है।
और संसद की जब बात करते हैं तो दुनिया में ऐसे देश हैं जो एक हज़ार पुराने साल पुराने संसद में आज बैठे हुए हैं। ये नॉर्वे, डेनमार्क जैसी कंट्रीज़ की बात हो रही है जो बिल्कुल सबसे एडवांस देश कहलाते हैं। कुछ ऐसे देश हैं जैसे रोमानिया है कि जो उनका जो शासक था, जो डिक्टेटर था, उसने जो एक पैलेस बना रहा था वो अपने लिए हज़ार कमरों का, वो जब गिरा, उसकी जब शासन गिरी तो उन्होंने उस पैलेस को उठा के अपनी पार्लियामेंट बना ली। तो हर कोई नया बिल्डिंग नहीं बनाता पार्लियामेंट के लिए। यूके में जो बैठे हैं।
जैसा आपने स्पिरिट की बात कही पूरा जो शुरुआती दौर में, आई थिंक वो बहुत ही प्रासंगिक है और बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आप दोनों का बहुत धन्यवाद और कांची आपका भी, नारायण आपका भी। और क्योंकि अब इसमें बहुत पहलू हैं जिस पे हम लोग अभी बातचीत करेंगे। इसका पॉलिटिकल पहलू है, इसका वास्तु पहलू है। बहुत सारे लोगों का ये बोलना है कि क्योंकि वास्तु पसंद नहीं है इसलिए जो मौजूदा सरकार उसको बदलना चाहती है। इसका लीगल पहलू है और तमाम पहलुओं पे हम लोग आने वाले एपिसोड्स में इसमें बातचीत करेंगे। सेंट्रल विस्ता क्या है, सेंट्रल विस्ता क्या इसका असर होने वाला है? बहुत बहुत धन्यवाद।